हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि call of duty game कैसे खेलें। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग जीरो से हीरो बनने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब आप पहली बार call of duty game open करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, गेस्ट, कॉल ऑफ ड्यूटी और साइन इन विथ फेसबुक का। अब यहाँ पर आपको अपनी आईडी बनानी है जिससे आप call of duty game को खेल पाएँ। तो आईडी बनाने के लिए आपको तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करना है, साइन इन विथ फेसबुक पर। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा और इस तरह से पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको अपने फेसबुक का मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस डाल देना है, यानी जिसे आप ईमेल आईडी बोलते हैं, और नीचे वाले फेसबुक पासवर्ड में जो आपका फेसबुक का पासवर्ड है उसे डाल देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पर आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको जारी रखें पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो आपका साइन इन वाला प्रोसेस है वो हो जाएगा कंप्लीट और आपका गेम हो जाएगा ओपन। यहाँ से आपको जितने भी ये ऊपर से एड्स दिखाई देने हैं आपको कर देना है कट। कट करेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा और आपका गेम फाइनली ओपन हो जाएगा। यहाँ पर गेम ओपन होने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। शुरू करते हैं लेफ़्ट साइड से, सारे ऑप्शन के बारे में आपको बताएंगे जो आपको जानना चाहिए। तो लेफ़्ट साइड में आपको आपका नाम दिखाई देगा और आपकी एक छोटी सी फ़ोटो दिखाई देगी जो कि आपने अभी फेसबुक पर लगाई हुई है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा आपका लेवल कि कितना आपने लेवल क्रॉस किया है, यानी कितना लेवल आपने गेन कर दिया है। अब इसके बाद जब ऊपर से आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को आपके मैच के बारे में दिखाया जाएगा, गेम प्ले के बारे में। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपने कितने गेम खेले, कितने जीते और कितने किल किए हैं। बहुत सारा चीज़ आपको दिखाई देगा। और साथ ही साथ अगर आप अपना नाम चेंज करना चाहें तो आपके नाम के आगे जो एक पेंसिल का आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करके आप बड़ी ही आसानी से अपना नाम चेंज कर सकते हैं। अगर आप लोगों को लॉगिन करने में या अपना नाम बदलने में कोई भी दिक्कत हो रही है तो आई बटन पर आपको कुछ वीडियो की लिंक मिल जाएंगी, वहां पर क्लिक करके आप इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको आना है बैक। बैक आने के लिए आपको जो ऊपर एरो का निशान है इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये वाला ऑप्शन तो हो गया जो आपका नाम और आपकी फ़ोटो लिखी है। अब इसके नीचे आएंगे तो आपको एक स्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा। स्टोर पर आप क्लिक करेंगे तो ये एक प्रकार की दुकान है जिस पर आप पैसे खर्च करके बंडल वगैरह, गन्स वगैरह खरीद सकते हैं। तो यहाँ से भी हम आ जाते हैं बैक, क्योंकि अभी आप जानते हैं पहली बार ओपन कर रहे हैं तो आपको कुछ खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से आपको आना है जस्ट आपके राइट साइड में। अब इधर की ओर आप बढ़ेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग का। सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सिंपल मोड और एडवांस मोड मिल जाएगा।
यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो सिंपल मोड क्या है, इसमें आपको फायरिंग बटन नहीं दी जाएगी और एडवांस मोड में फायरिंग बटन दी जाएगी। इसे आपको कैसे यूज करना है आपको अभी आगे बताएंगे। अब यहाँ पर सब कुछ छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर आपको राइट साइड में एक ऑप्शन मिल जाएगा मल्टीप्लेयर का। मुझे भी बैटल रॉयल का भी ऑप्शन मिला हुआ है, लेकिन आपको मल्टीप्लेयर का ही ऑप्शन मिलेगा, बैटल रॉयल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तब आपको क्लिक करना है मल्टीप्लेयर या बैटल रॉयल पर, दोनों ऑप्शन सेम काम करते हैं, सिर्फ उनमें के मैच अलग होते हैं। अब अगर आप इस मैच को अपने दोस्तों के साथ खेलना चाहते हैं तो आपको एक प्लस का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके लेफ़्ट साइड में जितने भी आपके फ्रेंड हैं ऑनलाइन हैं उनको आपकी लिस्ट दिखाई जाएगी, और जब ऑफलाइन रहेंगे तो वहाँ पर ऑफलाइन लिखा रहेगा, और जब ऑनलाइन रहेंगे तो ऑनलाइन लिखा रहेगा। जब आपके फ्रेंड्स ऑनलाइन रहेंगे तो आपको उनके सामने भी प्लस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप अपने फेसबुक फ्रेंड्स के साथ खेल सकते हैं। अब ये हो गई हमारी फेसबुक फ्रेंड की बात। यहाँ पर हम देखते हैं अगर हमें सोलो वर्सेस स्क्वाड या सोलो वर्सेस सोलो खेलना है तो हम कैसे खेलेंगे। तो आपको क्लिक करना है क्लासिक के बगल जो एक एरो का निशान है यहाँ पर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको राइट लेफ्ट साइड में आपको मिल जाएगा solo versus solo, duo versus duo और स्क्वाड वर्सेस स्क्वाड का। और जो भी आप खेलना चाहें उस पर क्लिक करना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इतना काम आपका हो गया। अब लास्ट बात आती है कि हम अपने गेम को कैसे खेलेंगे। गेम में भी कई सारी सेटिंग्स हैं। गेम खेलने के लिए सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है। स्टार्ट पर आप क्लिक करेंगे, एक टाइमिंग चलने लगेगा छोटा सा, और इस टाइमिंग के बाद आप ऑटोमेटिक से कुछ बंदों से मैच हो जाएंगे। जैसे ही आपकी मैचिंग कंप्लीट हो जाएगी, यानी मैच होने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिस पर भी आप क्लिक करेंगे सबके अलग-अलग रीजंस हैं। इनेमी अटैक के सिचुएशन में आपको इन ऑप्शंस का यूज करना है, तो जो भी आपको ऑप्शन अच्छा लगे उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैं इस मेडिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूं और कन्फर्म पर क्लिक करता हूं तो अब ये देखिए हमारा जो बंदा है ये आ गया है और जो हमारा गेम है ये ओपन हो गया है, यानी ये बंदा देख सकते हैं दौड़ रहा है। अब जैसे मैं यहाँ पर आपकी लेफ्ट साइड में, जैसे मैंने अभी आपको ऑप्शन बना-, बताया कि जो भी आप यूज करना चाहें यूज कर सकते हैं। तो जब आप इसको कंफर्म पर करेंगे तो आपके एक राइट साइड में एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि एक ब्लू ब्लू चमकने लगेगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कई सारे इफेक्ट्स दिखाई देंगे, जिससे कि देख सकते हैं हमारे बगल एक ग्रीन ग्रीन राउंड चलने लगा है। तो ऐसे आपको कई सारे इफेक्ट मिल जाएंगे जो भी आप चाहें यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको आपके लेफ्ट साइड में एक टीपीपी और एफपीपी का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप टीपीपी या एफपीपी बड़ी आसानी से कर पाएंगे। टाइमिंग ख़त्म होने के बाद आपका गेम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस स्टार्ट होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देता है। अब यहाँ पर जब आपकी एरोप्लेन चालू हो जाएगी, यानी कि जब आप कूदने के लिए रेडी हो जाएंगे, आपको एक छोटा सा मैप दिखाई देने लगेगा और आपको एक यहाँ पर कूदने वाला ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। आपको मैप पर क्लिक करके जहाँ पर भी कूदना है उसे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर कूदने वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका बंदा जो है ऑटोमेटिक से कूद जाएगा। और यहाँ पर आप जैसे पबजी में करते हैं आगे पीछे दाएं बाएं, वैसे आप इसमें भी कर सकते हैं और जहाँ पर भी कूदना चाहें वहाँ पर बड़ी आसानी से कूद सकते हैं।
जब आप कूद जाएंगे तो यहाँ पर आपको आपका पैराशूट जो है पहले खुल जाएगा। अब जब आप नीचे आ जाएंगे ज़मीन पर तो आपके पास आपके सामने कुछ घर दिखाई देंगे। अब यहाँ से आप देखिए, घर दिखाई देने के बाद अभी आपके पास कुछ भी लूट नहीं है, तो आपको आना है इन घरों में और घरों में आने के बाद ये ऑटोमेटिक से ही आपको बहुत सारी लूट के सामान मिल जाएंगे। जैसे गन वगैरह, देखिए गन वगैरह हमें मिल चुकी है। तो आप ऐसे ही कई सारी चीज़ें जो भी आपके हेलमेट होते हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट होते हैं, गन्स होती हैं, जो भी आपके एडकिट होती हैं, वो सब आपको यहाँ से मिल जाएगी। अब यहाँ से आपको जब एडकिट मिल जाएंगी तो आपको एडकिट यूज करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जो एडकिट ऑटोमेटिक यूज होने लगेगी। इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपका बंदा है एडकिट यूज होने, यूज करने लगेगा। अब यहाँ से आप फायर कर सकते हैं, यहाँ से आगे पीछे दाएं बाएं जा सकते हैं, यहाँ से जंप कर सकते हैं, यहाँ से बैठ सकते हैं और यहाँ से साथ साथ रिलोडिंग कर सकते हैं। और अगर आप स्कोप यूज करना चाहें तो आपको स्कोप का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करके स्कोप भी बड़ी ही आसानी से यूज कर सकते हैं। देखिए तो इतना चीज़ यहाँ पर आपने देख लिया कैसे आपको यूज करना है। अब लास्ट में एक और चीज़ आपको बता दें कि यहाँ पर आप जैसे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको एक ग्राउंड दिख जाएगा गोला, जैसे पबजी और फ्री फायर में होता है। आपको इसके अंदर ही रहना है, नहीं तो आप बड़ी ही जल्दी डेथ आपकी हो जाएगी। तो आपने देख लिया कैसे आपको इस गेम को खेलना है। I hope आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे इस गेम में। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बता देना, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। और जो भी दिक्कत आती है इस गेम को चलाने में, ऑपरेट करने में, आपको आई बटन पर कुछ वीडियो की लिंक मिल जाएगी, उन्हें देखकर आप सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो बस मैं मिलता हूँ आपको ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।